शिक्षक दिवस पर सबसे अच्छा भाषण। सबसे पहले आपको बोलना है, आप सभी को सुबह की नमस्ते। आदरणीय प्रधानाचार्य महोदय, शिक्षकगण और मेरे प्यारे साथियों, आप सभी को शिक्षक दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। इस दिन हम अपने शिक्षकों के प्रति कृतज्ञता और धन्यवाद व्यक्त करते हैं। शिक्षक हमारे जीवन को संवारते हैं, वह हमें श्रेष्ठ इंसान बनाते हैं। जीवन में शिक्षक की भूमिका को शब्दों में वर्णित नहीं किया जा सकता है। इसीलिए कहा जाता है कि गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुर् देवो महेश्वरः गुरु साक्षात परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। अर्थात गुरु ही ब्रह्मा है, गुरु ही विष्णु है और गुरु ही भगवान शंकर है। गुरु ही साक्षात परम ब्रह्म है। ऐसे गुरु को मैं प्रणाम करता हूँ। इन लाइनों का अर्थ यह हुआ, मानव की सबसे पहली शिक्षक उसकी माता होती है। माता पिता एक बच्चे को चलना सिखाने से लेकर बड़े होने तक मानव मूल्यों और संस्कारों की जानकारी प्रदान करते हैं। इसके बाद मनुष्य स्कूल में जाता है, जहां परंपरागत शिक्षा प्राप्त करता है। विद्यालय में परंपरागत शिक्षा के साथ साथ जीवन में आगे चलकर काम आने वाली वास्तविक शिक्षा का भी बोध करवाया जाता है। इस शिक्षा को एक गुरु के माध्यम से ही प्राप्त किया जा सकता है। छात्र एक ढीली मिट्टी के समान होते हैं, उन्हें आकार देना एक शिक्षक का ही कार्य होता है। इसीलिए संत कबीरदास जी ने कहा है कि गुरु कुम्हार शिष्य कुंभ है, गड़ी गड़ी काढ़े खोट, अंतर हाथ सहार दे, बाहर बाहे चोट। अर्थात गुरु कुम्हार है और शिष्य घड़ा है। गुरु ही है जो भीतर से हाथ का सहारा देकर बाहर से चोट मारकर और गढ़ गढ़ कर शिष्य की बुराई को निकालते हैं। ये हुआ इन लाइनों का अर्थ। गुरु द्वारा प्रदान की गई शिक्षा, अनुभव, ज्ञान तथा संस्कार के प्रति कृतज्ञता दर्शाने के लिए हमारे देश में हर साल शिक्षक दिवस 5 सितंबर को मनाया जाता है। हमारे देश में शिक्षक दिवस की शुरुआत 5 सितंबर सन उन्नीस सौ बासठ को हुई थी। यह दिवस देश के दूसरे राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। एक बार डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी के छात्रों ने उनका जन्म दिवस मनाने की जिद की थी। तब डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने अपने जन्मदिन को शिक्षक दिवस के रूप में मनाने के लिए कहा था। तब से ये दिन शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। ये दिन देश के सभी शिक्षकों को समर्पित है। शिक्षक जलते दीप सा, शिक्षा उसका नूर, अंधकार अज्ञान का करते ज्ञान से दूर। इसी के साथ मैं अपने तमाम शिक्षकों का अभिनंदन करता हूं और अपनी वाणी को यहीं पर विराम देता हूं। धन्यवाद।